अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से sharbat की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि है mango custard sharbat। इसे बनाना बेहद आसान है और ऐसा sharbat आपने कभी भी ट्राई नहीं किया होगा, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इस रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो मेरे channel को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दूध ले लिया है एक लीटर, उसको पकने के लिए रख दिया था मैंने। इसके अंदर हम ऐड करेंगे आधा कप चीनी, या फिर आप हस्ब ज़ायका भी ऐड कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। और दूध पक रहा है, इतने हम ले लेते हैं कस्टर्ड। तो कस्टर्ड हमें चाहिए, मैंगो कस्टर्ड लिया है मैंने वन टेबल स्पून के बराबर। और इसमें ऐड कर देंगे हम वन फोर्थ कप के बराबर पानी और इसको डिज़ोल्व कर लेंगे अच्छी तरीके से। इसमें कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। तो ये देखिए डिज़ोल्व हो गया है। और इधर हमारा जो दूध है वो अच्छे से बॉईल आ गया था इसके अंदर। और अब जो ये जो ये हमने कस्टर्ड जो डिज़ोल्व किया था वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और जल्दी से चमचा चला देंगे ताकि इसके अंदर कोई लम्स ना बने। और इसको हम एक से दो मिनट तक पकाएंगे ताकि कस्टर्ड का कच्चापन निकल जाए। तो देखिए एक या दो मिनट हो चुके हैं अच्छे से और इसका कच्चापन निकल गया है। हल्का सा गाढ़ा होगा, ये ज़्यादा थिक नहीं होगा। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे बादाम, पिस्ते और इलायची। इन तीनों को मिला के मैंने पाउडर बना दिया था, तो टू टेबल स्पून के बराबर है ये तकरीबन। और मैंने बहुत थोड़े थोड़े से बादाम पिस्ते लिए थे और दो अदद इलायची ऐड करी थी, उसके बाद इसको पाउडर बना दिया था। ये ऐड करके भी इसको हम दो मिनट तक पकाएंगे। दो मिनट पकाने के बाद इसको मैं ठंडा कर लूँगी। तो देखिए कम्प्लीटली ठंडा हो गया। इसको मैंने फ्रीज़र में रख दिया था एक से डेढ़ घंटे के लिए ताकि बहुत अच्छे से ठंडा हो जाए। अब एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे, उसके अंदर इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे। और आप लोग देख रहे होंगे ये बहुत ज़्यादा थिक नहीं है। और इसके अंदर हम ऐड करेंगे एक कप मैंगो प्योरी। तो दो अदद आम लिए थे और उसको मैंने पीस लिया था ब्लेंडर में डाल के, और वो हमने इसके अंदर ऐड कर दिया। इसको भी मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से। अच्छे से जब ये मिक्स हो जाएगा तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे तुख मलंगा। फाइव टेबल स्पून ले ली ले लीजिएगा। और इसको मैंने टू टेबल स्पून लिया था तुख मलंगा, उसको सोक कर दिया था। और इसमें से मैं ले लूँगी फाइव टेबल स्पून और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो देखिए मिक्स हो गया है। जब ये मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर हमने ढेर सारी बर्फ़ ऐड कर देनी है, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम या ज़्यादा जैसे आपको पसंद हो बर्फ़ ऐड कर दें और इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। तो हमारा ये मज़ेदार सा mango custard sharbat रेडी है। आप लोग इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो ये ठंडा ठंडा सा सर्व करें। आप ऊपर से चाहें तो गार्निश के लिए बादाम पिस्ते भी ऐड कर सकते हैं, वो अभी मैं लास्ट में करूँगी। तो ग्लासेस में निकाल लेते हैं इसको।
आपको देखने से ही अंदाज़ा हो रहा होगा कितने मज़ेदार लग रहा है ये। और ऊपर मैंने थोड़े से बादाम पिस्तों से इसको गार्निश कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से। तो मज़ेदार सा हमारा sharbat रेडी है। I hope आप लोगों को ये सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगी व्यूअर्स।
आ रही हुई होगी।
आज मैं आप लोगों के लिए rabri sharbat की रेसिपी लेकर आई हूँ।
सो व्यूअर्स अगर।
बहुत यूनिक सी रेसिपी है ये और बहुत ही मज़ेदार बनता है ये sharbat. तो इस रेसिपी को आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है और इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम तैयार करेंगे रबड़ी। तो रबड़ी के लिए मैंने लिया है एक लीटर दूध और ये फ्रेश दूध है जो गाय वाला नागोरी वाला जो दूध होता है वो हैगा, उससे हम रबड़ी बना रहे हैं। तो इसको मैं पकने के लिए रख दूँगी लो मीडियम फ्लेम पे तकरीबन आधे घंटे के लिए, जब तक कि हाफ़ क्वान्टिटी में नहीं हो जाता। तो ये देखिए दूध हमारा पकते पकते हाफ़ हो गया है और यहाँ पे थोड़ी सी लाइट लो है क्योंकि लाइट चली गई थी और ये स्टेज दिखानी ज़रूरी थी। अच्छा, इस रबड़ी वाले दूध को हमने क्या करना है, इसको मिक्स करते रहना है क्योंकि हमें लच्छेदार रबड़ी नहीं बनानी, हमें स्मूथ रबड़ी बनानी है। तो जब ये हाफ़ क्वांटिटी का हो जाएगा तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे इलायची पाउडर। तो वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर ऐड कर दिया है मैंने इसके अंदर। और उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी पाउडर मिल्क। तो मैंने थ्री फोर्थ कप के बराबर लिया है पाउडर मिल्क, वो ऐड कर देंगे। पाउडर मिल्क ऐड करने से ये बहुत जल्दी से थिक हो जाएगी रबड़ी और बहुत मज़ेदार बनती है। तो ये ऐड कर दिया है। इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे चीनी। थ्री फोर्थ कप चीनी ऐड की है। अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप इसके अंदर एक कप चीनी भी ऐड कर सकते हैं। चीनी ऐड करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी बादाम पिस्ते, जो मैंने बारीक बारीक काट लिए थे, टू टू टेबल स्पून के बराबर हैं ये। ये ऐड कर देंगे और इसको हम पकने के लिए छोड़ देंगे मज़ीद और पंद्रह मिनट के लिए, ताकि थोड़ी सी थिक हो जाए। और बस आपने इसके पास खड़े रहना है, मुस्तकिल चमचा चलाते रहना है। तो देखिए हमारी रबड़ी जो है बहुत अच्छे से थिक हो गई है। इससे ज़्यादा थिक नहीं करेंगे, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगी। अभी ये थोड़ा आपको पतली दिख रही है, लेकिन जब हम इसको ठंडा करेंगे, क्योंकि हमें sharbat बनाना है तो इसको कम्प्लीटली ठंडा करना है, तो ये बहुत अच्छी सी थिक हो जाएगी। तो बस इसका मैं फ्लेम ऑफ कर दूँगी और इसको मैं निकाल के फ्रिज में रख दूँगी ताकि आधे घंटे के अंदर बहुत अच्छी सेट हो जाए और ठंडी भी हो जाए। तो देखिए किस तरह से हमारी रबड़ी तैयार हो गई है, मज़ेदार सी रबड़ी हमारी तैयार हो गई है। इस तरह से होना चाहिए ये। तो रबड़ी हमारी हो गई थी ठंडी, इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था। देखें कितनी थिक हो गई है और शुगर जितनी ऐड करनी थी वो मैंने रबड़ी में ही ऐड कर दी है और मज़ीद हम शुगर ऐड नहीं करेंगे। अब इसके लिए एक हम ले लेंगे बड़ा सा बाउल और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी एक लीटर दूध। दूध आप लोग कोई सा भी ले सकते हैं, मैं टेट्रा पैक यूज़ कर रही हूँ। दूध ऐड करने के बाद इसके अंदर हम सारी रबड़ी ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से।
और मैं विक्स यूज़ कर रही हूँ ताकि रबड़ी बहुत अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए, क्योंकि रबड़ी जो थी हमारी बहुत ज़्यादा थिक हो गई थी। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गई है रबड़ी, मैं आपको दिखा देती हूँ। और जब रबड़ी अच्छे से मिक्स हो जाएगी तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे केवड़ा एसेंस। तो फ्यू ड्रॉप्स आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं केवड़ा एसेंस, या फिर रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी तुख मलंगा, जो मैंने दो टेबल स्पून लिया था और उसको मैंने एक कप पानी के अंदर सोक कर दिया था, तो वो सारा मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। जब ये मिक्स हो जाएगा तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे बादाम पिस्ते, जो मैंने स्लाइसेस में कट किए थे। उसके बाद हम बर्फ़ ऐड कर देंगे। तो हमारा मज़ेदार सा rabri sharbat रेडी हो जाएगा। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करें तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको ये रेसिपी। अब इसको मैं ग्लासेस में निकाल लूँगी। तो देखिए इसको मैंने ग्लासेस में निकाल लिया। ऊपर से भी आप इसको गार्निश कर सकते हैं बादाम पिस्ते से। बहुत ही मज़ेदार बनता है ये sharbat. जब तक आप लोग ट्राई नहीं करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कैसा बना है ये sharbat. तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप इस sharbat को। तो ये देखिए मज़ेदार सा ठंडा ठंडा सा sharbat एंजॉय करें। आज मैं आप लोगों के लिए special doodh sharbat की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही आसान है और बहुत झटपट तैयार हो जाता है और कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए होते इसके लिए, सब चीज़ें घर में ही मौजूद होती हैं। तो इस मुहर्रम में इस sharbat को ज़रूर बनाइएगा और इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए एक लीटर मैंने दूध लिया है और मैं ये टेट्रा पैक का यूज़ कर रही हूँ, ऑल पर्स मिल्क। आप लोग चाहें तो नॉर्मल जो दूध होता है गाय का दूध, वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो आपको बॉईल करके पहले ठंडा करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो टाइम सेव करने के लिए मैं ये यूज़ कर रही हूँ। तो एक बाउल में मैंने सारा दूध निकाल लिया है। इसके बाद हमें चाहिए होगा कंडेंस मिल्क, वन फोर्थ कप ले रही हूँ। और आप लोग चाहें तो आधा कप चीनी भी ऐड कर सकते हैं या अपने टेस्ट के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसा आपको पसंद हो। इससे थोड़ा टेस्ट अच्छा आ जाता है, थोड़ा रिच हो जाता है ये sharbat, इसलिए मैं ये ये ऐड कर रही हूँ। फिर इसके बाद इसके अंदर हम रूह अफ़ज़ा ऐड कर देंगे। तो मैं फोर टू फाइव टेबल स्पून तकरीबन ऐड करूँगी रूह अफ़ज़ा, या फिर आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसा आपको पसंद हो। तो मैं बहुत डार्क कलर का नहीं बना रही हूँ, मैं ज़रा लाइट पिंक कलर का बनाऊँगी, इस वजह से मैं फोर टू फाइव टेबल स्पून ही इसके अंदर ऐड करूँगी, इससे ज़्यादा नहीं ऐड करूँगी। अच्छा, आप लोग चाहें रूह अफ़ज़ा नहीं अगर आप लोगों को पसंद है तो आप कोई भी sharbat इसमें ऐड कर सकते हैं, कोई भी फ्लेवर का, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का, और एक ग्रीन sharbat होता है पाकोला फ्लेवर का, आप लोग वो भी ऐड कर सकते हैं फ्लेवर देने के लिए।
इसके बाद मैं इसके अंदर केवड़ा एसेंस ऐड करूँगी। तकरीबन वन फोर टी स्पून के बराबर ऐड करूँगी केवड़ा एसेंस। अगर आप लोग ये नहीं ऐड करना चाहते तो आप लोग इसमें रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं या केवड़ा वाटर भी मिल जाता है, वो भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को ऑप्शंस बता रही हूँ, आप लोग अपने मर्ज़ी के हिसाब से भी बना सकते हैं। इस sharbat को ज़रूरी नहीं है मैं जैसे बना रही हूँ आप लोग उस तरह से ही बनाएं, बस जस्ट आपको एक आइडिया दे रही हूँ, उस तरह से आप लोग sharbat अच्छा तैयार कर सकते हैं। इसके बाद मैंने जेली ले ली है एक कप, और अगर आप लोगों को जेली की रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल से मिल जाएगी। तो जेली पका के मैंने ठंडा कर लिया था, उसको छोटे छोटे क्यूब्स में मैंने कट कर लिया है और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे इसके साथ। और बहुत ही मज़ेदार बनता है ये sharbat, इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद हमें चाहिए होगा पिस्ता। तो मैंने पिस्ता को स्लाइसेस में कट कर लिया था, थ्री टू फोर टेबल स्पून के बराबर ले रही हूँ। ये भी मैंने इसी के अंदर ऐड कर दिए हैं। और बस लास्ट में हम इसके अंदर ऐड करेंगे आइस ऐड करेंगे। तो बर्फ़ ले ली थी, इसको मैंने बारीक मतलब चूरा सा कर लिया है, क्रश कर लिया अच्छी तरीके से। अब इसमें मैं बर्फ़ ऐड कर दूँगी, ये भी आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसे भी आपको पसंद हो। और इसको बस मिक्स कर लेंगे तो ये ठंडा ठंडा sharbat हम सर्व करेंगे। इसको मैं सर्विंग ग्लासेस में निकाल लूँगी। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, बताइएगा ज़रूर आप लोगों को कैसी लगी ये रेसिपी। तो ये देखिए हमारा special doodh sharbat रेडी है। तो इसको मैंने ग्लासेस में निकाल लिया था, जग में भी निकाल लिया है। आप लोग इस तरह से इसको सर्व कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो इस sharbat को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।
वालेकुम व्यूअर्स। सो व्यूअर्स अगर आप
आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से custard badam sharbat की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और बहुत आसानी से बहुत मज़ेदार sharbat बन के तैयार हो जाता है। दूध वाला sharbat बन के तैयार होता है, ये बहुत टेस्टी सा sharbat बन के तैयार होता है ये। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। इधर मैंने एक लीटर दूध लिया था, उसको बॉईल करने के लिए रख दिया था चूल्हे पे और ये बॉईल हो चुका है, हल्की आंच पे पक रहा है। तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे आधा कप चीनी। चीनी आप हस्ब ज़ायका भी ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। फिर मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी इलायची पाउडर वन टीस्पून के बराबर। इलायची पाउडर ऐड करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे बादाम। तो बादाम को मैंने अच्छी तरीके से कूट लिया था, बिल्कुल बारीक कर लिया है। आप लोग चाहें तो पाउडर भी बना सकते हैं। तो ये टू टेबल स्पून के बराबर लिया था मैंने और इसको मैंने अच्छी तरीके से कूट लिया है, बिल्कुल बारीक, और वो इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। मिक्स करने के बाद इसको हम दो तीन मिनट तक अच्छी तरीके से पकाएंगे ताकि बादामों का जो एक फ्लेवर है वो इसके अंदर आ जाए।
और जब ये पक जाएगा फिर हम इसके अंदर कस्टर्ड ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून कस्टर्ड लिया था और उसके अंदर मैंने ऐड कर दिया था थोड़ा सा पानी, इसको डिज़ोल्व कर लिया है। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। इधर मैं वनीला कस्टर्ड यूज़ कर रही हूँ और वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। इससे बिल्कुल हल्की सी थिकनेस आएगी, बहुत ज़्यादा भी नहीं थिक होगा, बहुत हल्की सी आती है थिकनेस, लेकिन ये कि उसका टेस्ट अच्छा लगता है पीने में। तो इसको भी मिक्स करके हम दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। उसके बाद इसके अंदर मैंने ऐड किया है ज़रदा फूड कलर, ये ऑप्शनल है, अगर आप लोगों के पास हो तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, एक कलर के लिए ऐड किया है ताकि थोड़ा प्रेजेंटेबल लगे ये। बस इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद बस ये रेडी है। आप फ्लेम ऑफ करिएगा इसकी और इसको फ्रिज में रख दीजिएगा ठंडा करने के लिए एक से दो घंटे के लिए। तो देखिए sharbat हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। इसको मैंने फ्रीज़र में रख दिया था ताकि अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे केवड़ा। तो केवड़ा एसेंस ले रही हूँ मैं, फ्यू ड्रॉप्स ऐड कर दीजिएगा इसके अंदर। ये ना हो आपके पास तो आप लोग रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं। आइस क्यूब ऐड कर देंगे इसके अंदर। तुख्म मलंगा ले ली थी मैंने, वन टेबल स्पून लेके इसको सोक कर दिया था पानी के अंदर और वो भी हम इसी के अंदर ऐड कर देंगे। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तुख्म मलंगा ज़रूर ऐड कीजिएगा, उसके साथ भी बहुत अच्छा बन के तैयार होता है ये। फिर लास्ट में हम इसके अंदर बादाम पिस्ते ऐड कर देंगे गार्निशिंग के लिए। तो बस ये हमारा जो sharbat है रेडी हो गया है। इसको आप लोग सर्व कर सकते हैं। देखिए ठंडा ठंडा सर्व कीजिए, बहुत अच्छा लगता है, बहुत मज़ेदार बनता है। और इसको ट्राई करें तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, बताइएगा ज़रूर कैसा लगा आपको ये sharbat. ये देखिए, तो ये देखिए इसको मैंने इस तरह से ग्लासेस में निकाल लिया है और जग में भी निकाल लिया है। लास्ट में आपने बादाम पिस्ते ऐड कर देना है इसके ऊपर। I hope आपको ये सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगी हो।
व्यूअर्स आज सो व्यूअर्स अगर आप।
मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से muharram Special Doodh के sharbat की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और बहुत मज़ेदार बन के तैयार होता है। और आज एक हेल्दी ड्रिंक बनने जा रहा है क्योंकि इसके अंदर हम इस्तेमाल करेंगे साबूदाना। मैं और भी रेसिपीज़ आपको सिखा चुकी हूँ साबूदाना ड्रिंक की, लेकिन आज ही हम muharram Special Sharbat बना रहे हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक पैन में मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। इसके अंदर ऐड कर देंगे साबूदाना आधा कप। इसको मैंने आधा घंटा पहले भिगो दिया था और उसके बाद आपने इस पानी में ऐड करना है। तो गर्म पानी में ही हमेशा इसको ऐड करते हैं। उसके बाद आपने हल्का सा चमचा चलाना है, इसको मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दीजिएगा दस से बारह मिनट के लिए। तो ये दस से बारह मिनट में पक के तैयार हो जाता है, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। अब इसके बाद इसको हम छान लेंगे। तो इधर एक मैंने छन्नी ले ली है और इसके अंदर आपने इसको छान लेना है। बेसिकली इसका जो स्टार्च वाला पानी होता है ना, उसे हमें डिस्कार्ड करना होता है। और छानने के बाद ऊपर से आपने ठंडा पानी डाल देना है जल्दी से, ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस जो है वो रुक जाए। तो ये देखिए ठंडा हो गया है। अब इसको हम साइड पर रख देंगे। अब आ जाते हैं जेली की तरफ। तो इधर मैंने डेढ़ कप पानी लिया है, इसको हम पकने के लिए रख देंगे और इसके अंदर मैं जेली ऐड कर दूँगी।
तो इधर मैंने ली है स्ट्रॉबेरी जेली। आप लोग कोई सी भी फ्लेवर की जेली ले ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। तो एक पैकेट मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसको मिक्स करेंगे, बस ये हल्का सा बॉयल आएगा, उसके बाद ये रेडी है। इसको आपने किसी भी बर्तन में निकाल लेना है ठंडा करने के लिए। अब इसी तरह से मैंने ग्रीन जेली भी रेडी कर ली थी, बनाना फ्लेवर है इसका। तो इसको भी इन दोनों जेलीज़ को हम रख देंगे ठंडा करने के लिए। अब आ जाते हैं sharbat की तरफ। sharbat के लिए हमें दूध चाहिए होगा एक लीटर। इसको मैंने बॉईल करके ठंडा कर लिया था। इसके अंदर ऐड कर देंगे आधा कप चीनी। तो इधर मैं पाउडर शुगर यूज़ कर रही हूँ। और अब इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी रूह अफ़ज़ा आधा कप के बराबर। आप लोग कोई भी लाल sharbat इसमें ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। इसको मिक्स कर लेंगे। और शुगर आप लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, कम या ज़्यादा, क्योंकि हमने रूह अफ़ज़ा ऐड किया, ये भी मीठा होता है, इसलिए आधा कप ही चीनी मैंने ऐड की थी इसके अंदर। अब इसके अंदर हम साबूदाना ऐड कर देंगे। ये ठंडा हो चुका है बिल्कुल अच्छे से, और ठंडा हो तभी आपने ऐड करना है। तो मलंगा ऐड कर देंगे, वन टेबल स्पून के बराबर मैंने सोक किया था वो ऐड कर दिया है। जेली ऐड कर देंगे, इसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था जेली को। दोनों कलर की जेली हम ऐड कर देंगे इसके अंदर और बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होता है ये sharbat. आप लोग इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो बस इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद मैं इसके अंदर केवड़ा एसेंस ऐड करूँगी, फ्यू ड्रॉप्स, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड कीजिएगा, बिल्कुल हल्का सा। ये ना हो तो आप लोग इसके अंदर रोज़ एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। बादाम पिस्ते ऐड कर देंगे इसके अंदर। तो बस ये हमारा sharbat जो है रेडी है। इसको आप लोग बना के अफ्तार में भी इंजॉय कर सकते हैं और काफ़ी हेल्दी रहेगा, पेट के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, ठंडा रहता है साबूदाना पेट के लिए, तो इसको इस्तेमाल करना चाहिए और ये ड्रिंक में बहुत ही मज़ेदार लगता है। अच्छा, इसके अंदर मैंने बर्फ़ इस्तेमाल नहीं करी क्योंकि दूध जो था वो ठंडा था और बाकी चीज़ें भी ठंडी थी। आप लोग चाहें तो सर्विंग के वक्त इसके अंदर बर्फ़ ऐड कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। I hope आपको ये सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगी हो। लास्ट में आप लोगों ने बस गार्निश कर देना इसको पिस्ते बादाम के साथ। तो बस ये हमारा sharbat रेडी है। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।